डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक फिर स्टोइकियोमेट्री ऑफ केमिकल रिएक्शंस पर ही होगा और आज हम कुछ और न्यूमेरिकल्स करने जा रहे हैं और इन न्यूमेरिकल्स में हम जनरली जो Limiting और Excess Reagent है उसको कैसे डिटेक्ट किया जाता है बाय यूजिंग डिफरेंट मेथड्स, उसके ऊपर ही हम यहाँ पे आ, कुछ न्यूमेरिकल्स करने जा रहे हैं। So we will start the topic. इसमें हम Limiting and Excess Reagent, Excess Reagent को देखेंगे, देखेंगे कि कैसे इनको डिटेक्ट किया जाता है इन ए केमिकल रिएक्शन। तो स्टार्ट करेंगे हम एक सिंपल केमिकल रिएक्शन से ही। अगर हम हैबर्स प्रोसेस की बात करें, वो प्रोसेस जिसे अमोनिया बनाया जाता है, जो वहाँ पे केमिकल रिएक्शन इन्वॉल्व होती हैं, that is nitrogen plus hydrogen and it gives ammonia. Now सबसे पहले स्टोइकियोमेट्री डिस्कस करने के लिए हमें ज़रूरी है कि हमें केमिकल रिएक्शन को बैलेंस करना पड़ता है। तो यहाँ पे नाइट्रोजन दो है तो यहाँ पे मैं ट्वाइस लिख रहा हूँ, हाइड्रोजन यहाँ पे फोर है तो यहाँ पे थ्री में लिख रहा हूँ। तो जो ये बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन है हमें ये, ये बताती है कि यहाँ पे वन मोल एन टू का रिएक्ट करता है कितने मोल से, थ्री मोल हाइड्रोजन से, और हमें यहाँ पे टू मोल अमोनिया मिलता है। नाउ देखिए आप, <clears throat> तो इस रिएक्शन में एक्चुअली मैं फिर कहने जा रहा हूँ कि वन मोल ऑफ नाइट्रोजन ये कंबाइन होता है with three moles of hydrogen और हमें अमोनिया के दो मोल्स मिलते हैं वहाँ पे। तो अगर हम पहला केस यहाँ पे इस तरह से आ, दिखाएंगे कि अगर हम वन मोल नाइट्रोजन लेंगे और यहाँ पे हम फोर मोल हाइड्रोजन के लिए लेंगे, फोर मोल हाइड्रोजन के, तो अगर मैं आपसे ये पूछूं कि यहाँ पे अमोनिया कितना बनेगा, तो देखिए आप, हमें पता है कि एक मोल थ्री मोल से बनकर हमें टू मोल अमोनिया देता है। तो यहाँ पे नाइट्रोजन तो वन मोल ही है, हाइड्रोजन हमने कितने मोल्स लिए हैं, फोर मोल्स, मगर नाइट्रोजन का वन मोल इसके तीन मोल से ही मिलेगा और उन तीन मोल से मिलकर ये अमोनिया कितने मोल्स देगा, टू मोल्स।
तो इसका मतलब यहाँ पे वन मोल को जिस तरह से हमें बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन दिखाती है कि वन मोल को हमें थ्री मोल हाइड्रोजन चाहिए, तो यहाँ पर भी one mole three mole hydrogen से ही मिलेगा। और यहाँ पे वन मोल जो होगा, वन मोल जो हाइड्रोजन का होगा वो अनरिएक्टेड रहेगा। तो इसका मतलब ये जो रिएक्टेंट है, रिएक्शन के बाद भी ये रिएक्टेंट कुछ वहाँ पे रह जाएगा। तो जो रिएक्टेंट रिएक्शन कंप्लीट होने के बाद बाकी रहता है उस रिएक्टेंट को हम कहते हैं that is called excess reactant और reagent. और वो रिएक्टेंट जो पूरा रिएक्शन के दौरान कंज्यूम होता है it is called limiting reagent. Limiting reagent in fact हमने ये पहले भी पढ़ा है। तो सिंपली जो बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन है ये हमें ये बताती है कि one mole of nitrogen always combines with three moles of hydrogen, it gives two moles of ammonia. तो अगर हम नाइट्रोजन का एक ही मोल ले लेंगे और हाइड्रोजन के फोर मोल, क्या यहाँ पे अमोनिया टू मोल से ज़्यादा मिलेगा? नहीं, क्योंकि वन मोल नाइट्रोजन इसके सिर्फ तीन मोल हाइड्रोजन से ही मिलेगा। और हमें जब वन मोल नाइट्रोजन कंबाइन होता है with three moles of hydrogen तो उस वक्त हमें टू मोल अमोनिया ही मिलता है। तो यहाँ पे जो वन मोल हाइड्रोजन यहाँ पे बच जाएगा वो एज सच रहेगा और वो इनफैक्ट तब ही रिएक्शन करता है जब यहाँ पे नाइट्रोजन और होता है। क्योंकि यहाँ पे नाइट्रोजन वन मोल ही है तो वन मोल के साथ इसमें से सिर्फ थ्री मोल्स कंबाइन होंगे तो एक मोल यहाँ पे अनरिएक्टेड रहेगा। वो रिएक्टेंट जो रिएक्शन कंप्लीट होने के बाद भी कुछ वहाँ पे बच जाता है that reactant is called excess reagent, और वो रिएक्टेंट जो कंप्लीटली कंज्यूम होता है that is called limiting reagent. Clear now. तो अगर हम इस रिएक्शन को देखेंगे तो यहाँ पे एक्सेस reagent कौन होगा? हाइड्रोजन, और यहाँ पे limiting कौन होता? नाइट्रोजन। देखिए अगर हम एक और केस ले लेंगे यहाँ पे, <clears throat> अगर हम थ्री मोल इसके लेते हाइड्रोजन के और यहाँ पे मैं ले रहा हूँ टू मोल, तो अगर मैं ये कह रहा हूँ कि अमोनिया कितना हमें मिल जाएगा, देखिए आप, हमें पता है कि थ्री मोल इसके वन मोल से ही मिलता है, तो इसका मतलब यहाँ पे थ्री मोल तो हाइड्रोजन के हैं, तो थ्री मोल कितने मोल से मिल जाएगा? एक ही मोल से। तो ऑटोमेटिकली थ्री मोल जब एक मोल से मिलता है, थ्री मोल ऑफ हाइड्रोजन जब एक मोल ऑफ नाइट्रोजन से कंबाइन होता है, तो वहाँ पे अमोनिया कितना बनेगा? फिर टू मोल्स। तो इसका मतलब यहाँ पर भी टू मोल अमोनिया ही बनेगा। तो जो यहाँ पे थ्री मोल हाइड्रोजन जो वन मोल नाइट्रोजन से कंबाइन होगा, तो उसके बावजूद यहाँ पे एक मोल नाइट्रोजन बच जाएगा, which will remain in unreacted form. तो ये जो रिएक्टेंट है, तो रिएक्शन कंप्लीट होने के बाद भी ये रिएक्टेंट कुछ बच जाता है, तो यहाँ पे ये एक्ट करेगा एज एक्सेस reagent, और ये यहाँ पे क्या एक्ट करेगा as limiting reagent, limiting reagent. तो इस तरह से मैंने ये दो केसेस यहाँ पे दिए हैं कि अगर हम नाइट्रोजन के मोल्स चेंज करें या हाइड्रोजन के मोल्स चेंज करें तो हम कैसे बता सकते हैं कि जो अमाउंट ऑफ अमोनिया है वो क्या ज़्यादा होगा या नहीं। आ, ये हमने यहाँ पे देखा है। मगर ये आप तब ही डिसाइड कर पाओगे जब हमें बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन में ये पता होगा कि एक रिएक्टेंट के कितने मोल्स दूसरे रिएक्टेंट के कितने मोल से कंबाइन होते हैं और वहाँ पे जो प्रोडक्ट होता है वो कितने मोल्स बन जाता है। तो तब भी हम ऐसे क्वेश्चंस, ऐसे प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। नाउ एक और यहाँ पे बात जो मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा, देखिए आप अगर आप पहले पहला वाला ही केस ले लेंगे यहाँ पे, क्योंकि हमें पता है कि one mole nitrogen three mole hydrogen से मिल कंबाइन होता है, तो यहाँ पे हमने वन मोल ही लिया तो यहाँ पे फोर मोल्स लिए, क्योंकि वन मोल सिर्फ थ्री मोल से ही कंबाइन होगा तो इसका वन मोल बच जाएगा। तो अगर हम फोर मोल के बदले फाइव मोल लेते तो यहाँ पे फिर अमोनिया टू मोल ही बन जाता, क्योंकि इसका वन मोल इन फाइव मोल्स में से सिर्फ थ्री मोल के साथ ही कंबाइन होता। तो इसका मतलब अगर आप Excess Reagent को और भी बढ़ाते हैं, you will find कि जो number of moles of product है वो बढ़ेंगे नहीं। हाँ, यहाँ देखिए वन मोल के साथ यहाँ हाइड्रोजन के थ्री मोल्स कंबाइन होते हैं, अगर हमने फोर मोल्स लिए हैं तो इसके सिर्फ थ्री मोल्स ही कंबाइन होंगे, तो यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनेगा वो टू मोल ही बनेगा। इसके हमने फोर मोल्स लिए हैं, जो इसका एक मोल रहेगा वो अनरिएक्टेड रहेगा, तो इसके अगर हम चार के बदले पाँच मोल ले रहे हैं फिर भी प्रोडक्ट इतना ही रहेगा, सिक्स मोल्स ले रहे हैं प्रोडक्ट फिर भी टू मोल ही रहेगा। मगर अगर हम Limiting Reagent को बढ़ाएँगे तो ऑटोमेटिकली you will find जो प्रोडक्ट के मोल्स हैं वो बढ़ जाएँगे। तो यहाँ पे एक और चीज़ जो हमें यहाँ से क्लियर होती है कि जो अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट जो, जो, जो number of moles of product बन जाएँगे वो किस पर डिपेंड करता है, that depends upon the limiting reagent. जो ही आप Limiting Reagent के मोल्स बढ़ाओगे automatically the number of moles of the product will increase. तो ये भी हमने पहले ही लिखा भी है कि जो Limiting Reagent है it in fact controls the number of moles of the product. इसी पे डिसाइड होता है कि प्रोडक्ट के कितने मोल्स बन जाएँगे या प्रोडक्ट के कितना अमाउंट बन जाएगा। तो that is being decided by this Limiting Reagent. Now अब हम एक और न्यूमेरिकल इसी बेसिस पे करने जा रहे हैं, तो आप इसको प्लीज़ अभी नोट कीजिए।
Now see, <clears throat> तो इसी बेसिस पे हम अब न्यूमेरिकल्स करने जा रहे हैं और कुछ डिफरेंट मेथड्स भी इस्तेमाल यहाँ पे करेंगे। फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास एक न्यूमेरिकल है like this, if 0.1 mole of nitrogen is allowed to combine with, to combine with <clears throat> 0.2 mole of hydrogen, then find the limiting <coughs> reagent in the reaction, in the reaction involving formation of ammonia. तो यहाँ पे एक्चुअली क्या है कि जो नाइट्रोजन के कितने मोल्स यहाँ पे दिए हैं 0.1 मोल, और हाइड्रोजन के कितने मोल हैं 0.2 मोल। तो हमें यहाँ पे बताना है कि limiting reagent कौन होगा। Limiting मतलब जो रिएक्शन के दौरान पूरा कंज्यूम होगा, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हम रिएक्शन लिखेंगे कि इसमें कौन सी रिएक्शन इन्वॉल्व होती हैं, एंड that is, अगर आप देखेंगे it involves formation of ammonia from nitrogen and hydrogen. So the reaction, the reaction involved is, तो पहले हम रिएक्शन लिखेंगे involved is N2 plus H2 gives ammonia. तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इसको बैलेंस करना पड़ेगा ट्वाइस थ्री टाइम्स। तो रिएक्शन हमें बताती है कि इसका एक मोल थ्री मोल के साथ कंबाइन होता है और ये हमें देता है 2 mole ammonia. This is the information given by the balanced chemical reaction और केमिकल इक्वेशन। Now see, तो अब हमें यहाँ पे, आ, क्या दिया हुआ है, नाइट्रोजन के कितने मोल्स हैं 0.2, नाइट्रोजन के 0.2 मोल्स हैं और <clears throat> नहीं, नाइट्रोजन के 0.1 मोल है सॉरी, और हाइड्रोजन के हैं 0.2 मोल्स। तो सबसे पहले आप, आ, ये यहाँ पे, आ, याद रखिएगा कि आप सिंपली मोल्स को देखकर ये नहीं बता सकते हैं कि, आ, इसमें limiting कौन है, एक्सेस कौन है। आप ये नहीं कह सकते हैं कि जो इन दो में से जिस, जिसके मोल्स कम होंगे वही limiting reagent होगा, क्योंकि, आ, एक्चुअली हमें ये देखना है कि इन दो में से रिएक्शन के दौरान पूरा कंज्यूम कौन होगा। जो रिएक्शन के दौरान पूरा कंज्यूम होगा वही एक्ट करेगा एज limiting reagent, और जो रिएक्शन के बाद भी कुछ बाकी वहाँ पे रह जाएगा that will act as excess reagent.
अगर यहाँ पे यहाँ पे लगता है कि 0.1 मोल और 0.2 मोल तो इसके हिसाब से यहाँ पे लग रहा है कि 0.2 मोल ज़्यादा है। मगर हम इसके बेसिस पे मोल्स को सिंपली देखकर ये नहीं बता सकते हैं कि इसमें Excess Reagent कौन होगा, क्योंकि यहाँ पे जो मोल्स के दरमियान रिएक्शन होती है रिएक्टेंट्स के डिफरेंट मोल्स के दरमियान, तो वो रिएक्शन यहाँ पे one is to three ratio में होती है। मतलब इसका एक मोल इसकी थ्री मोल से कंबाइन होता है। तो इसका मतलब हमें क्या करना है कि हमें देखना है, अगर हम इस तरह से देखेंगे, जो मैं पहला मेथड यहाँ पे दिखा रहा हूँ, यहाँ पे 0.1 मोल ऑफ नाइट्रोजन दिया हुआ है 0.2 मोल ऑफ हाइड्रोजन दिया हुआ है। हम देखेंगे 0.1 मोल के लिए हमें कितना हाइड्रोजन चाहिए, वो हम बता सकते हैं बड़े आराम से। देखिए, हम पहले देखेंगे 0.1 मोल के लिए हमें कितना हाइड्रोजन चाहिए, तो उसके बेसिस पे हम इजीली फिर इन दो में से डिसाइड कर सकते हैं कि इसमें कौन limiting reagent होगा और कौन Excess Reagent होगा। देखिए आप, हमें क्या करना है, यहाँ पे मैं लिखना चाहूँगा, मैं <clears throat> मैं यहाँ पे इसको रब करने जा रहा हूँ आप, ताकि मैं, आप प्लीज़ इसको नोट कीजिएगा। आप यहाँ पे मैं लिखने जा रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से ये समझ आए। देखिए इसका जो सोल्यूशन यहाँ पे है, देखिए आप, हमें पहले ही पता है कि one mole nitrogen three mole of hydrogen से कंबाइन होता है, तो मैं ऐसे, हम ऐसे लिख सकते हैं, as per the balanced chemical equation we know, we know one mole of nitrogen combined with hydrogen, कितने मोल से, थ्री मोल से, ठीक है। तो one mole of nitrogen combined with three moles, तो जब हमें पता है कि एक मोल नाइट्रोजन कितने मोल्स के साथ कंबाइन होता है, जब हमें एक का पता है, अगर एक यहाँ पे पहले ही ही हमें पता है कि वन मोल ऑफ नाइट्रोजन कितने मोल्स ऑफ हाइड्रोजन के साथ कंबाइन होता है, तो हम इजीली निकाल सकते हैं कि 0.2 मोल्स कितने हाइड्रोजन के साथ कंबाइन होगा। Therefore 0.1 mole of nitrogen combined with hydrogen, वो कितने, तो वन मोल थ्री मोल्स के साथ, तो 0.1 mole means that means 0.1 into three mole, तो इसका मतलब है 0.3 मोल के साथ। तो, तो यहाँ पे क्लियर है कि 0.1 मोल ऑफ नाइट्रोजन के लिए 0.1 मोल ऑफ नाइट्रोजन के साथ पूरा कंबाइन होने के लिए हमें हाइड्रोजन चाहिए 0.3 मोल। तो यहाँ पे हाइड्रोजन कितना है, 0.2 मोल ही, तो इसका इससे कम है यहाँ पे, तो 0.1 के लिए कितना चाहिए, 0.3, मगर यहाँ पे क्या है, उससे कम, तो इसका मतलब यहाँ पे हाइड्रोजन है, यहाँ पे एक, एक limiting reagent के तौर पे एक्ट करता है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे, अब <clears throat> मैं यहाँ पे अब ये रब करने जा रहा हूँ।
Since 0.1 mole of nitrogen, 1 mole of nitrogen need 0.3 mole hydrogen, hydrogen, but the given moles of moles of hydrogen are, are less than 0.3 mole. Hence hydrogen will act as hydrogen will act as limiting reagent. Simple. तो इस तरह से हम ये <coughs> सॉल्व कर सकते हैं इजली ऐसे न्यूमेरिकल्स। नाउ एक और मेथड देखिए आप इसका, एक और मेथड जो इससे सिंपल है, इजीली हम डिटेक्ट कर सकते हैं। मैं अब इसको रब करने जा रहा हूँ। सिंपल तरीका क्या है एक और, कि आप इजीली कैसे Limiting reagent को यहाँ पे डिटेक्ट कर सकते हैं। तो सिंपल तरीका क्या है, हमें क्या करना है, हमें पहले रिएक्शन लिखनी है। तो जो रिएक्शन इसमें इन्वॉल्व है that is N two plus three times H two, मैं यहाँ पे बैलेंस करके लिख रहा हूँ आप। तो यहाँ पे हमें पता है कि इसके कितने मोल्स यहाँ पे होने चाहिए as per the balanced chemical equation, 1 mole, और इसके कितने मोल्स 3 मोल, और यहाँ पे 2 मोल्स हमें मिलता है। नाउ तो जो दिया हुआ है that is 0.1, और इसके कितने दिए हैं 0.2 मोल्स, ठीक है, 0.1 मोल, 0.2 मोल। एनीवे प्रोडक्ट कितना होगा वो हम, हमें यहाँ पे नहीं बताना है, हमें सिंपली इन दो में से बताना है कि यहाँ पे Limiting reagent कौन है। ये दूसरा मेथड मैं दिखा रहा हूँ। सिंपली हमें क्या करना है, जो हमें मोल्स दिए होंगे रिएक्टेंट्स के, उन मोल्स को डिवाइड करना है with the numerical coefficients, with the numerical coefficients of the balanced chemical equation corresponding to the respective reactants. मतलब जैसे कि नाइट्रोजन का यहाँ पे 0.1 मोल है तो इसका न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट क्या है 1, तो इसको 1 से डिवाइड करो। अब हाइड्रोजन के कितने मोल्स हैं यहाँ पे 0.2, इस बैलेंस्ड रिएक्शन में इसका न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट क्या है 3, इसको डिवाइड करो इसके मोल से, इसके मोल्स को 3 से डिवाइड करो। मैं फिर कह रहा हूँ जो यहाँ पे मोल्स दिए हुए हैं उसको डिवाइड करना है with the numerical coefficient of this hydrogen that is 3। तो अब इन दो में से जिसका वैल्यू कम होगा वही Limiting reagent होगा। सिंपल सिंपल तरीका क्या है कि जो भी रिएक्शन इन्वॉल्व होगी वो हमें पहले बैलेंस्ड फॉर्म में लिखनी है। तो जो वहाँ पे मोल्स दिए होंगे एक रिएक्टेंट और दूसरे रिएक्टेंट के, फिर क्या करना है, जो वहाँ पे न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट्स होंगे बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन में रेस्पेक्टिव न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट्स को अपने अपने मोल्स, जो उनके मोल्स दिए होंगे उनको डिवाइड करना है with their respective numerical coefficients. तो इन दो में से जिसका वैल्यू कम होगा वही limiting reagent होगा। देखिए यहाँ पे तो इसका वैल्यू हुआ 0.1, तो इसका वैल्यू क्या हुआ 0.2 divide by 3, that means 0.06। Yes exactly. तो ये वैल्यू है 0.1, तो ये क्या है 0.3, इसका मतलब ये वैल्यू कम है, तो ये वैल्यू कम है, इन दो में से कम वैल्यू कौन है 0.06, तो इसका मतलब ये जो है it will act as limiting reagent, simple. तो यहाँ पे मैं फिर कहने, आ, कहना चाहूँगा, तो एक तरीका ये भी है कि अगर, आ, किसी भी रिएक्शन के जो डिफरेंट रिएक्टेंट्स हैं उनके मोल्स दिए हुए हैं, तो अगर हमें डिटेक्ट करना है वहाँ पे limiting reagent, आ, कौन है, तो सिंपली क्या करना है, पहले हमें उस रिएक्शन को बैलेंस्ड फॉर्म में लिखना है, जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा है। फिर जो न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट्स हैं उनको ही इस्तेमाल करना है कि जो उन रिएक्टेंट्स के मोल्स दिए होंगे, ये न्यूमेरिकल्स इन न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट से उन मोल्स को डिवाइड करना है। फिर जहाँ पे वैल्यू कम आएगा इन दो में से, चूंकि यहाँ पे दो ही हैं, इनको जब हमने न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट से डिवाइड किया तो इन दो में से जिसका वैल्यू कम होगा वही reactant will act as limiting reagent. जिस तरह से यहाँ पे इसका वैल्यू कम आया है तो, तो limiting reagent यही एक्ट करेगा। और जो पहला मेथड है उस ज़रिए से भी हमने देखा कि हाइड्रोजन ही एक limiting reagent वहाँ पे एक्ट कर रहा था। नाउ <clears throat> एक और न्यूमेरिकल हम करेंगे जिसमें हम अगर हमें मोल डायरेक्ट नहीं दिए होंगे, मासेस में दिया होगा, तो कैसे limiting reagent देखेंगे वो हम देखेंगे। आप इसको प्लीज़ अभी नोट कीजिए। देखिए एक और न्यूमेरिकल यहाँ पे करेंगे आप, तो यहाँ पे हम मासेस को इस्तेमाल करेंगे, इन टर्म्स ऑफ मास लिखेंगे। <clears throat> देखिए just wait, if 28 grams of nitrogen is allowed to react with 8 grams of hydrogen during Haber's process, then find limiting reagent in the reaction. तो यहाँ पे नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के साथ ही हमें फिर रिएक्शन करनी है और हाइबर्स प्रोसेस इन्वॉल्व है यहाँ पे, हाइबर्स प्रोसेस जिसके ज़रिए हम अमोनिया बनाते हैं। तो हमें यहाँ पे देखना है कि यहाँ पे Limiting reagent कौन एक्ट करेगा। तो जब हम Limiting reagent, अ, यहाँ पे डिटेक्ट करेंगे, ऑटोमेटिकली Excess Reagent को ही हम आराम से यहाँ पे, अ, बता सकते हैं कि Excess Reagent फिर कौन होगा, जो वहाँ पे बच जाएगा that will act as excess reagent. Now see, तो सोल्यूशन मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ। सिंपली हम क्या करेंगे, पहले हम रिएक्शन लिखेंगे कि इस, अ, हाइबर्स प्रोसेस के दौरान जो रिएक्शन इन्वॉल्व है, what is that, that is nitrogen plus hydrogen gives ammonia. तो पहले हम बैलेंस करेंगे इसको ट्वाइस थ्री टाइम्स। Now देखिए आप, तो अगर हम इस रिएक्शन को देखेंगे, ये रिएक्शन हमें ये बताती है दिस बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन कि वन मोल नाइट्रो-, नाइट्रोजन का कंबाइन होता है with three moles of hydrogen से, और यहाँ पे टू मोल हमें अमोनिया मिलता है। नाउ <clears throat> अगर हम इसको इन टर्म्स ऑफ मास लिखेंगे, और हमें ये पता भी है कि हम कैसे मोल्स को मास में तब्दील करते हैं, simply one mole of nitrogen means twenty eight grams, तो twenty eight gram of nitrogen is equal to one mole. तो वन मोल के बदले हम ट्वेंटी एट ग्राम भी लिख सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पे थ्री मोल्स हैं, एक मोल हाइड्रोजन दो ग्राम के बराबर होता है, तो three mole means six gram hydrogen. तो ये कितना अमोनिया देगा as per the balanced chemical equation, एक मोल अमोनिया का होता है सेवनटीन ग्राम्स के बराबर, क्योंकि फोर्टीन प्लस थ्री सेवनटीन ग्राम्स, तो दो mole that means thirty four grams. Now see, simple सा तरीका है यहाँ पे। इसने यहाँ पे कितने दि-, कितना दिया है, ट्वेंटी एट ग्राम्स आप, तो यहाँ पे ट्वेंटी एट ग्राम है जो दिया हुआ है यहाँ पे, पहले हम इसी से देखेंगे ट्वेंटी एट ग्राम, और यहाँ पे हाइड्रोजन कितना दिया हुआ है एट ग्राम, देखिए आप सिंपल। तो यहाँ पे ट्वेंटी एट ग्राम, हमें पता है कि ट्वेंटी एट ग्राम के लिए हमें हाइड्रोजन कितना चाहिए, सिक्स ग्राम। तो यहाँ पर भी ट्वेंटी एट ग्राम इसमें से सिर्फ सिक्स ग्राम के साथ ही कंबाइन होगा, तो इसका मतलब यहाँ पे दो ग्राम जो हाइड्रोजन के हैं वो बच जाएँगे। सो यहाँ पे जो हाइड्रोजन होगा that will act as a limit, limiting reagent, sorry that will act as excess reagent, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन के सिर्फ सिक्स ग्राम ही ट्वेंटी एट ग्राम के साथ कंबाइन होंगे, तो दो ग्राम यहाँ पे हाइड्रोजन के बच जाएँगे, तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो हाइड्रोजन है it will act as excess reagent, simple. पर एक और तरीका है जहाँ पे जो ये वैल्यूज़ होंगे वो अगर थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होंगे तो आप, आ, इनको कैसे बड़े सिंपल तरीके से वहाँ पे कैसे आप एक्सेस और Limiting reagent निकाल सकते हैं। तो यह यहाँ पे ये Excess Reagent होगा तो automatically it will act as a limiting reagent. Now एक और तरीका क्या है, सिंपल, अगर हमें यहाँ पे देखिए आप, मैं यहाँ पे इसको रब करने जा रहा हूँ। यहाँ पे सिंपल तरीका क्या है, अगर हमें मास दिया होगा, जो कि अभी भी मैंने जो मेथड हमने इस्तेमाल किया है, हम इस मास को पहले मोल्स में तब्दील करेंगे। जो हमें मास दिया होगा यहाँ पे, हम उसको मोल्स में तब्दील करेंगे। तो ये कितने मोल्स हैं जो यहाँ पे मैं जो दिया हुआ है 28 ग्राम। अगर आ, अगर हमें मास को मोल्स में तब्दील करना होता है तो एक्चुअली हमें एक रिलेशन पता है कि नंबर ऑफ मोल्स किसके बराबर होता है, नंबर ऑफ मोल्स वो होता है mass of substance in grams divide by molar mass, ठीक है। तो देखिए आप, मास ऑफ सब्सटेंस ग्राम्स दिया हुआ है, मोलर मास कितना है इसका, नाइट्रोजन का अगर आप मोलर मास देखेंगे that is 28, so 28 divide by 28 that means it's 1 mole. तो इसका मतलब जो 28 ग्राम वहाँ पे दिया है that is 1 मोल। अब हमने इसको मोल्स में तब्दील किया, देखिए आप इसको भी मोल्स में तब्दील करेंगे, में तब्दील करेंगे तो ये कितने ग्राम है, 8 ग्राम। तो नंबर ऑफ मोल्स किसके बराबर है, weight of substance grams that's 8 gram divide by molar mass. Hydrogen का मोलर मास कितना है, 2, ये हमें पहले ही पता है। So it will become 8 by 2 that means 4। तो ये 4 मोल्स निकलेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे फिर 1 मोल दिया हुआ है तो यहाँ पे 4 मोल। देखिए आप, अब देखिए हमें क्या करना है। तो हमने मास को मोल्स में तब्दील किया। अब सिंपल क्या तरीका है, हम इससे सिंपल इजीली हम Limiting Reagent निकाल सकते हैं। जो मैंने पहले आ, जो इससे पहले न्यूमेरिकल की है वहाँ पे हमने ये डिस्कस किया है। मोल्स अगर दिए होंगे तो अगर हमें Limiting Reagent यहाँ पे डिसाइड करना है कि कौन होगा, सिंपली हमें क्या करना है, इन मोल्स को डिवाइड करना है with their numerical coefficients. For example nitrogen का यहाँ पे 1 मोल है, इस बैलेंस्ड केमिकल रिएक्शन में इसका न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट क्या है, 1, तो इसका मतलब ये आएगा 1 ही के बराबर ही। तो इसका न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट क्या है, 3। तो 4 को डिवाइड करेंगे, अब जो 4 मोल्स हमें निकले हैं तो इसको डिवाइड करेंगे विथ 3, तो ये किसके बराबर आएगा, 3 वन्स और 3.33 are. Is clear? देखिए आप, तो जब हमने मोल्स को डिवाइड किया है विद न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट्स, तो यहाँ पे ये वैल्यू मिला है, यहाँ पे ये वैल्यू मिला, मिला है। इन दो वैल्यूज में से जो वैल्यू कम होगा that will act as Limiting Reagent. देखिए आप, इन दो में से कम कौन है, ये, so it will act as Limiting Reagent. तो यहाँ से हमें पता चला कि जो यहाँ पे नाइट्रोजन है, so nitrogen will act as Limiting Reagent. एक और इंपॉर्टेंट चीज़ मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा, मैंने सिंपल रिएक्शन को ही यहाँ पे इस्तेमाल किया है। बहुत सारे न्यूमेरिकल्स में मैंने सिंपल रिएक्शन को ही इस्तेमाल किया है ताकि आपको कंसेप्ट क्लियर हो जाए। बाकी अगर कोई भी कॉम्प्लेक्स रिएक्शन होगी, मेथड कॉन्सेप्ट यही है कि वहाँ पर भी आप इसी तरीके से आप Limiting और Excess Reagent को ईजिली डिटेक्ट कर सकते हैं by using the same method. चाहे आप पहला वाला मेथड देखेंगे जो मैंने पहले भी दिखाया है, या अगर आप पहले अगर आप पहले अगर मोल्स दिए होंगे तो उन मोल्स को आप डिवाइड करोगे with the numerical coefficients involved with their respective reactants, तो जहाँ पे जिसका वैल्यू कम होगा वही वहाँ पे एक्ट करेगा एज Limiting Reagent. तो मेरा यहाँ पे जो सिंपल रिएक्शंस इस्तेमाल करने का जो मकसद है, ये ये इसका मकसद जो है वो ये था कि ताकि आपको कंसेप्ट अच्छे से समझ आए। बाकी कितनी भी केमिकल रिएक्शन कॉम्प्लेक्स हो, इस कंसेप्ट के हिसाब से आप इजीली वो न्यूमेरिकल्स कर पाओगे। So this was about stoichiometry and limiting and excess reagent को हमने यहाँ पे आज ज़्यादा ही डिस्कस किया है, इसके न्यूमेरिकल्स को भी किया है, और जो यहाँ पे डिफरेंट मेथड्स हैं कि कैसे हम Limiting Reagent को यहाँ पे डिटेक्ट कर सकते हैं या Excess Reagent को, वो भी हमने देखा। So this was all for today. Thank you dear students.